दर्शकों, ये तो आप सभी जानते ही हैं कि हमारा देश त्योहारों का देश है। हमारे देश के हर कोने में हर त्यौहार बड़ी ही धूमधाम और खुशी से मनाया जाता है। यहाँ पर देखा जाए तो बच्चे से लेकर बुजुर्ग तक हर त्यौहार को बड़ी ही खुशी से मनाते नजर आते हैं। वहीं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हाल ही में नवरात्रि निकल कर गए हैं, जिसके बाद करवा चौथ और अब आने वाली है दीपावली, और दीपावली की तैयारियां सभी के बीच शुरू हो चुकी हैं। लेकिन करवा चौथ और दीपावली के बीच में एक त्यौहार और आता है जिसे महिलाएं मनाती हैं। जी हाँ, आपको बता दें ये त्यौहार है अहोई अष्टमी का। संतान के लिए व्रत रखती हैं। आपको बता दें कि भारत में हर एक त्यौहार का विशेष महत्व होता है, वहीं दूसरी ओर इस त्यौहार का भी अपना ही महत्व है। आपको बता दें कि जहां पर करवा चौथ का व्रत महिलाएं अपने पति के लिए रखती हैं, तो वहीं दूसरी ओर महिलाएं अपनी संतान के जीवन में हमेशा सुख और समृद्धि बनाए रखने के लिए माता अहोई अष्टमी का व्रत करती हैं। निसंतान महिलाएं भी इस दिन संतान प्राप्ति के लिए अहोई अष्टमी का व्रत रखती हैं। अहोई अष्टमी का पर्व कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी को मनाया जाता है। बता दें आपको कि इस दिन माता पार्वती की अहोई स्वरूप की पूजा की जाती है। निसंतान महिलाएं इस दिन व्रत करके संतान प्राप्ति के लिए कामना करती हैं और इस व्रत को करते समय आपको कुछ विशेष बातों का ध्यान भी रखना चाहिए। तो आइए बताते हैं आपको कुछ ऐसी बातें जो कि आपको इस व्रत को करते समय हमेशा याद रखनी चाहिए। तो दर्शकों, आपको बता दें कि अहोई अष्टमी का व्रत अहोई माता की पूजा से पहले गणेश भगवान की पूजा जरूर करनी चाहिए। इतना ही नहीं, अहोई अष्टमी का व्रत निर्जल रहकर किया जाता है और ऐसा करने से संतान आयु लंबी होती है और उसे समृद्धि भी प्राप्त होती है। वहीं आपको बता दें कि अहोई अष्टमी के दिन सास ससुर के लिए बायना अवश्य निकालें। सास ससुर आपके पास नहीं रहते हैं तो इस बायने को किसी पंडित या फिर किसी बुजुर्ग को भी दे सकते हैं। इतना ही नहीं, अहोई अष्टमी के दिन तारों को अर्घ देकर पूजा की जाती है और ऐसा करने से संतान की आयु लंबी होती है और जिन्हें संतान सुख की प्राप्ति भी होती है, जिनके संतान नहीं होती है। अहोई अष्टमी के दिन व्रत कथा सुनते समय आप सात प्रकार का अनाज अपने हाथों में रखें और पूजा के बाद इस अनाज को किसी गाय को खिला दें। बता दें आपको कि अहोई अष्टमी के दिन पूजा करते समय अपने बच्चों को भी पास बिठाएं और अहोई माता का भोग लगाने के बाद प्रसाद अपने बच्चों को खिलाएं। इतना ही नहीं, इस दिन आप गरीब व्यक्ति को दान भी कर सकती हैं। दान दक्षिणा देने से व्रत की पूर्ण फल प्राप्ति होती है। बता दें आपको कि अहोई अष्टमी के दिन पूजन के बाद किसी ब्राह्मण या गाय को भोजन अवश्य कराएं और उनका आशीर्वाद भी लें।
तो दर्शकों, ये थे कुछ ऐसे बातें जो कि आपको याद रखनी चाहिए और इससे आपका व्रत सफल हो जाएगा। तो दर्शकों, आज की ये रिपोर्ट कैसी लगी आपको, आप हमारे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। फिलहाल के लिए हम चलते हैं, अगली बार हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए next nine spiritual से प्रांशी की रिपोर्ट।